चलो उत्रो शक्कर कम क्या नाम रखा है शायद फिल्म वालों के पास बजट कम हो रहा है आई टू में अमिजी का डूपलिकेट काम कर रहा है चीने कम के पहले वर्जन में अमिजी ने काम किया था बता तो ऐसे रहो जैसे तुम उनके बहुत बढ़े पहन हो तो बिल्कुल अ यहां बात है अब चले अंदर अब मोलत के सब मात करनी है प्रोडूसर हीरो डारेक्टर सब हमारे रोशन भाई चारी पता नहीं कैसे स्टार बन गया किसे तो मैं ड्राइवर भी ना रखो अबे ओ चारी अपने जबान को बना बेचारी मैं तो चुपी हूँ मुझसे ज़्यादा आप बोज़ें अरे अलो नारियल उठाईए और भगवान का नाम लेकर फोड़ दीजिए आपकी फिल्म सूपर डूपर हिट हो जाएगी आपकी शक्करकम फिल्म ज्यादा दिन तक चले इसलिए मैंने बड़े दिल से पूजा की है दक्षिना दे दीजे हम चले जाएंगे बाहर गुरु जी इंतजार कर रहे हैं और शमशान में राहु जी की लाश अच्छा अब शाम को आजएए मैडम से बोलकर आपको पैसे दिलबा दूँगा क्या कहा पूजा सुभह सुभह करवाली और दक्षिना शाम को देंगे नहीं चलेगा मेरे चान तुम्हें फ्लैट शाहिए या सेंट्र काल चाहिए हमारी दक्षिना नहीं दी और इसे फ्लैट और गाड़ी दे रहे हैं कट-कट बीच में टांग क्यो अडा रहे हो हां हम टांग नहीं अडा रहे हैं हमारी पूजा से ही आपकी फिल्म की शुरुआत हुई है आप देख रहे हो ना मुझे नहीं लगता इनके पास पैसे वैसे हैं फिल्म शुरू कर रहे हैं हमसे पूजा अभी करवाली और कहते हैं दक्षिना बात में देंगे यह सब क्या लफ़ा चल रहा है मैंने कहा मैं शाम को देता हूँ पर ही मेरी बास सुनी रहे हैं देखिया पंडिची वहां स्विंग फूल पे हमारी बैडम बैठी है उनसे जाकर पैसे वांग देशिए मैडम मैडम आखिर यह मैडम है कौन इनकी पोधी मतलब आप उसके द चुपा रखी यह आप यह तो नहीं कह रहा है कि आप ब्रामण नहीं है जिस दिन आप ने मुझे मचली खाने को कहा था उसी दिन से मुझे आप पर शक्क हो गया जब देखो मचली की बाद लेकर शुरू हो जाते हो मुझे तुमसे एक बात पूछनी थी क्या पूछना है तुमने कभी किसी से प्यार किया है क्या प्यार? हम जैसे पंडिक क्या हम भी प्यार कर सकते हैं क्यों? प्यार क्यों नहीं कर सकते अब आप ही ज़रा सोची है न सलीम अनार कली, रोमियो जूलियेट, लैला मजनू, प्यार में इन ही की मिसाले दी जाती है, हम ब्रामभणों के प्यार का कोई इतिहास ही नहीं है अब इतिहास का क्या है, मिटाने से मिट जाता है, लेकिन प्यार कभी नहीं मिटता जब से आया हूं तब से प्यार प्यार करने कहीं आपको प्यार तो नहीं हो गया अब तो आपको शरम भी आने लग गई उमर पचपन की दिल बचपन का गुरु जी फिलाल आप शरमाना छोड़ दीजिए और लड़की का नाम बताईए बचरंगपुर के गनपश शास्त्री को जानते हैं हाँ वही ना जो जील में जिन्दा गए थे लेकिन लाश बन कर बाहर आए उन्हीं कानतिम संस्कार करते समय मुझे उनकी बड़ी बेटी से प्यार हो गया अच्छा मंतर पढ़ते पढ़ते मुह मंतर पढ़ रहे थे आखें चुप रहकर क्या करती उससे लड़ गई लेकिन बैड लग प्यार का मनुहार करने से पहले ही उसकी शादी हो गई उसकी शादी में उनकी दूसरी बेटी लक्षमी पर मेरी नज़र पढ़ी वो जस्ट आवरेज थी इसलिए मैंने ही उसकी शादी किसी और से करवा दी पर तीसरी बेटी चंदरकला को जब मैंने देखा वो भी किसी और की हो जाएगी और आप देखते रह जाएगे इसी बात का तो टेंशन है इसलिए मैं चाहता हूँ कि उसकी मां से बात करके जल्दी से उससे शादी कर लूँ यार, चंदरकला से मैं तुमारी पैचान करवाता हूँ मेरे बारे में कुछ बढ़ा चाड़ा कर शादी के लिए उसे मना लो लड़की को मुझसे मिलवाई है, चकर चला देता हूँ ऐसा कुछ मत करना, जैसे दूसरों के शादी में मदद करते हो वैसे ही मेरे प्यार में मदद कर दो, समझ गए है? काफी बड़ा घर खरीद कर दिया है गुरु जी मेरे बारे में बड़ी-बड़ी बाते करना मैं जूट नहीं बोलता, गुरु जी सब कुशल तो है ना आंटी तुम हो तो हमें किस बात की कमी हो सकती है भट्टू? भट्टू? आंटी मुझे इसी नाम से बुलाती है, चल ये कौन है? मेरा कजिन है और मेरा शेशी भी नमस्ते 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 तुम लोग बैठो, दूप से आए हो, मैं ठंडा पानी लेकर आती हूँ गुरु जी, यहां का सारा सामान भी लगता है मैंने ही खरीद कर दिया है ये फैमिली आपको चाट कर साफ कर देगी साफ करने से भले गोरा हो जाओ, पर मेरा काम होना चाहिए सुनो है, आज कल बहुत बिजी रहते हो, यहां आना भी कम कर दिया है गुरु जी फिट है, छे बजे जॉगिंग जाते हैं, साथ बजे जिम, आठ बजे योगा गुरु जी ने सिक्स पैग भी बना लिया है और कितनी तारीफ करेगा आप अभी तक ब्रम्हचारी हैं, इस बात पर विश्वास ही नहीं होता है अपने लाइक लड़की भी तो मिलनी चाहिए ना, क्या बोलती है अंट हाँ, हाँ, बिल्कुल, तुम्हारी उम्र भी तो बढ़ती जा रही है अरे-रे, क्या क्या रही है आप, गुरुजी की उमर बढ़ रही है छी-छी, आपको पता है, परसो शादी करवाते वक्त, वहां की दुल्हन गुरुजी के साथ भाग जाना चाहती थी आप ही कुछ समझाए ना, गुरुजी मैं क्या कहूँ, हर शादी में ये आम बात हो गई है, आँटी ने भी सुना ओगा नई-ने, मैंने कुली सुना लगता है किसी ने बताए नहीं आँटी बहुत पहुची हुई लगी सीधे खड़ा रहे, आँटी, चंदा कहा है यहीं है, शायद पूजा घर में पूजा कर रही होगी चंदू अरे ओ चारी, चंदा के मन में क्या है ये तो मैं नहीं जानता पर ना जाने क्यों मेरा दिल बहुत धड़क रहा है एक पैर कबर में और दूसरा जमीन पर, ये आपको शोभा देता है ये क्या कह रहा है वो आ गई अप्शकुन, अरे बहुर बहुर ये ही क्यों आती है अंटी, चंदा, आ रही है वैसे गुरुजी, ये सिर जुका कर क्यों खड़ी है शर्मा रही है, मैं यहां खड़ा हूँ न, चंदा ये, बहुत बड़ी गणबड हो गई है मुझे आपसे कुछ बात करनी है, चलिए मैं समझाता हूँ ये क्या बकवास कर रहा है बकवास है या मुखवास है, बात मैं समझाता हूँ, अब चलिए बटचारे जी चंदा, तुम्हें कितनी बार का आया है कि मुझे बिट्टू बुलाए करो बिट्टू ठीक है बट्टू, आपने जो मेरा म्यूजिक सिस्टम ठीक किया था था न, वो फिर से खराब हो गया है मैं बहुत बोर होती हूँ, उसे ज़रा फिर से बेज देंगे, वो ठीक करते है यही प्राब्लम मैं न, डेक टू इन वन है, तो यह ओल इन वन है, चुटकियों में ठीक हो जागा, जा रहे पहले मैं आपको कुछ बताऊंगा इस टू इन वन के बारे में, अरे पहले तुम इसकी डेक को ठीक करो, जाओ इसमें आपका बेटा है, मेरा बेटा बविश नहीं बताता, मैं बताता हूँ तो फिर आपका बेटा? अरे भाई हाथ देखने दो न, ठीक है, देखिए एक वीक है और एक स्टॉंग है शुकर वीक है शनी स्टॉंग है ग्रहों की महा दशा चल रही है अगले साल इससे भी बुरा होगा लॉंग लैफ चलेगा या बदलाओ भी आएगा बदलाओ मतलब आने वाले अगली वर्ष में क्या आप अल्मोस्ट रस्ते पर आ जाएंगे पिता जी ये लिजे चाय ये कौन है ये क्या इन महापुरुष को मैंने बहले कहीं देखा है बाबुराओ बाबुराओ अरे चारी लो आ गए आ जल्दी से बैट क्या बात है गुरुजी कहा जाना है अरे करोडो की कोई पार्टी मिल गई है क्या करोडो कहां चल दिये साहब अभी बहुत कुछ बताना बागी है अब क्या खाग बताओगे राशी इंसान अपना भविश बराने के लिए दिखाता है रास्ते प्याने के लिए नहीं इडियाट आउ भट्टू चंदा कहा है बिचारी टेंशन के मारे ऊपर बैठी है चंदू गुरु जी ये मुझे देखकर ऐसे शर्मा क्यों रहे है ए तु बाहर जा इमिया रहने तीजे बट्टा चादी जी चंदा हम लोगों की बीच कोई नहीं होना चाहिए तुम मैं और मम्मी जी ए तु बाहर जा पहले दोनों अंदर गए फिर ही अकेला बाहर आया मैंने सपने में भी नहीं सोचा था कि मुझे किसी से प्यार हो जाएगा लेकिन हो ही गया अपने दिल की बात मैं कैसे समझाओ मुझे समझ में नहीं आ रहा पर मैं सुनने के लिए बहुत ही उतावला हूँ वन मिनट ए चारी गुरुजी ये फिलिंग भी क्या चीज है मेरा दिल धक धक धोर से धड़क रहा है वो तो धक धक करेगा ही बुढ़ापे का प्यार है न ए एज ये जस्टा नमबर यार वो बाहर आया और चला भी गया लेकिन ये यहीं पे खड़ा रहे गया क्या बात हो सकती है पूछ कर आऊं क्या पूछना नहीं बै शिर्फ नजर रख कुछ तो गडबड है ये लोग सुभह से हमारा पीछा क्यों कर रहे है मामला क्या है लगता इसे हम पे शक हो गया है वो इधर ही आ रहा है तुम लोग चुप रहना मैं इसे समाल लूँगा बाबुरो बाबुरो तुम कहा हो यार क्या माज रहा है मुझे देखते ही phone कान पर लगाते हो और तुम्हारा phone भी तभी बचता है आखिर बाद क्या है टेंशन में हमेशा ऐसा ही होता है वही तो tension किसे है तुम्हें या phone को टेंशन तो हम दोनों को ही है तो हमें follow क्यूं कर रहे हो सुबह हमारे घर पर आ गए और अब यहाँ पर बात क्या है देखे महाशे, हम आपको follow नहीं कर रहे हैं किसी खास काम से हम ही आ रुके हैं बाद में हम आपको बता देंगे अरे बाद में क्यों अभी बता दो क्या बज़े है अरे इदार आना, वहां क्या बप कर रहा है तुम्हारे फोन की तरह, अभी आया गुरुजी, अरे आ जल दिया, क्या हुआ गुरुजी, क्यूं चिला रहे हैं, वो लोग तुझे अंदर बुला रहे हैं, मुझे, किसली है, तुम नहीं रहोगे, तो शादी की बार ठीक से नहीं हो पाएगी, ये क्या क्या रहे है, सब ठ रिष्टा पसंद है ना, इसकी पसंद से हमें क्या मतलब, हम लोग आगे बढ़ते हैं, ये क्या, ये यहां कैसे आ गया, स्टाप, तुम तो अंदर गयते, ड्रेस बिदल के बार कैसे आ गये, रास्ते से हट, मुझे जल्दी है, नहीं जाने दूँगा, पहले सफाई दो, मिली सफाई, ये कौन सा नया कनफ्यूजन है भाई, लगता है वपुल लोग कुछ एंडी लगा के यहां से कल्टी हो रहे लाए, तो तुम्हें क्या लगता है वो अंदर ही है, अंकल जिन्दा होते तो हमें ये प्रब्लम नहीं होती, अरे वो नहीं है तो क्या हुआ, तु मैंने ही तुम्हें इस लड़की से पहली बार मिलवाय था ना, गुरुजी, यही मैंने सबसे बड़ी गलती की, I did a mistake, ओके, I will see, गुरुजी, एक बार मेरी बात तो सुनिये, आज के बाद तेरा मेरा रिष्टा खतम, गुरुजी, गुरुजी, कहकर तुमने मेरी, बैंड इपादी, नहीं गुरुजी, यह एक है या दो है, एक है, मगर दुकान अटक कर रहा है, गुरुजी, मेरी बात तो सुनिये, गुरुजाए, आपने बढ़ी पर्टन ने करके वा रहा है, अरे, अब मैं क्या बताओं, कहते होए भी शरम आती है, यह जो चंद्रकला है ना, इससे गुरुजी प्यार करते हैं यह तो क्या कह रहा है सच कह रहा हूं दादी अपने भट्टू से वही तो कह रहा हूं वो पागल हो गया है क्या अपनी बेटी की उम्रकी लग्की से शादी करने चला है बुढ़ापे में जवानी चड़ गई है उसे आओ भट्टू हम तुम्हारे बारे में ही बात कर रहे हैं सब कुछ सुन लिया मैंने आपने जो कहा मैंने भी सुना और इन सब ने भी सुना क्या बड़े लोग प्यार नहीं कर सकते मेरा काम क्या है पंडित हुम है बैठ कर काम करना पड़ता है ऐसे में पेट बाहर नहीं आएगा क्या इन में से किसी को six pack है क्या कल इसका पेट बाहर नहीं आगा इसकी क्या guarantee है यहां discussion खाने पीने का नहीं शादी का हो रहा है तुम इतनी बेरहमी सी बात मत करो चंदा दिल में दर्ध होता है इस उमर में तुम ऐसा करते हो तुम्हें शरम नहीं आती है इसमें गलत क्या है मा बेटी को इतने दिनों से संभाला उनके सुख दुख में उनका साथ दिया अगर एक बूढ़ी विद्वा के साथ शादी करने का इन्होंने फैसला किया उन्हें अच्छी जिन्दगी देनी चाही तो इसमें गलत क्या है ची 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 शरमाये मत माता जी आत्मात्या कर लूँगा मैं अरे पर गुरुजी आप तो चंद्रकला से प्यार करते है ना यही तो समझा रहा था इन्हें पर यह समझते कहा है लड़की की मां से शादी नहीं कर रही उसकी लड़की से ची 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 अरे दुष्ट कही का अगर यह बात हमारे लोगों को पता चली तो थूकेंगे हम पर चलो भाई चलो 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 थूकारा क्यों है जाना यहां से ठीक है चला जाओंगा पहले मेरे 4 लाग रुपे दो फिर मैं यहां से जाता हूँ तुम जानते हो मुझे मंत्र बोलना नहीं आता अगर आता तो तुम्हें शुराब दे देता चारी यह तुमने अच्छा नहीं किया गुरुजी एक बार मेरी बाहा याद रखूंगा मैं शुब महुर्द का समय निकला जा रहा है अब जल्दी सिक दूसरे को अंगूठी पहनाओ रुक जाओ अंगूठी वं अंगूठी सब बात में पहनाना फिलाल यह कारिक्रम इसी समय रद किया जाता है यह क्या कर रहे हो भट्टू दोनों को आश्रवात देने के बजा शादी में विखने डाल रहे हो तोड़ी दर चुप रहा हो मेरा खून खौल रहा है इस उमर में प्यार का नाकाम होना मामूली बात है क्या इसलिए इस मंगनी को तुरंत रोकने के लिए मैं हाय कोट का रोक दिया ज़या में बिल्डिंग के काम में बिजनस के काम में श्टे ओडर देते हैं इसी को लौ केते हैं तुम ने मुझे लव से मारा मैंने तुझे लौ से चंदरकला पए इंविस्ट किये हुए 15 लाइक और तुम लोगों पर 4 लाइक मिला कर 19 लाइक चुकता करो फिर यह क्या है भट्टू पहले तुमने हमें पैसे दिये अब वसूल करने आ गए जब देता था तब खुशी होती थी अब लेने में खुशी हो रही है इसलिए अब वसूल कर रहा हूं मैं भी देखता हूं यह मंगनी कौन रोकता है अरे आप यहां मैं यह तो बिलकुल वैसा ही दिख रहा है इसलिए तुझे लाया हूं फुल मिलाकर कितने देने है नाइन्टीन लैक्स आइमिन उन्नीस लाख रुपए टिप के साथ बीस लाख रुपए देता हूं अब ही देता हूं पूरे एक की बार में इतना पैसा क्यों दे रहें सर पैसे चाहिए जवाब ठोग दूंगा भागे से जाता हूं कहिए श्रीमान ये गरीब ब्राम्हन आपका अहसान कैसे चुका सकता है तेरी जिंदगी के कुछ दिन चाहिए अच्छा कोई यग्य वगेरा करना है क्या नहीं एक्टिंग करानी है अक्टिंग फिल्म बना रहे हो क्या तुमारा एक हम हम शकल है जिस तरह से तुम उसकी वज़े से परेशान हो उस तरह हम भी परेशान है देखा दादी मा मैंने कहा था ना मेरा हम शकल है तुम मानती ही नहीं थी ना माने जैसी क्या बात है कि दुनिया में एक ही शकल की कई लोग होते है फिलाल दो से पाला पड़ा इतना पैसे कमाने के लालच में तू अपने इकलोते बैठे को जाने देगा कुछ हो गया तो इससे कुछ नहीं होगा माजी मैं आपके हाँ जोरता फिकर मत कीजिए पंडित जी आप वहाँ जाकर सिर्फ तीन शब्द ही बोलेंगे ठीक है केवल तीन शब्द कहूंगा उसके अलावा एक शब्द भी एक्स्ट्रा नहीं बोलने वाला हूँ ठीक है ठीक है लेकिन आपको तोड़ा गेटब बदलना होगा ना शादी करनी है तो शेर्वानी पहननी होगी बदल दीजिए